हैलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू, Abhipsa Education For excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप पिछले लेक्चर देख के भी आए होंगे या फिर अगर नहीं भी देखेंगे तो मैं बता देना चाहूंगा कि हम जो है class10th science का चैप्टर नंबर बात कर रहे थे 16 के बारे में, जो कि है हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न। और हम जो है 4 नंबर के जितने क्वेश्चन हैं उसका आधा पोर्शन और आज जो है डिस्कशन करेंगे 4 नंबर का जो बच गया है उस वाले क्वेश्चन पर। इससे पहले 2 नंबर के क्वेश्चन और इससे पहले 1 नंबर के जो क्वेश्चन आने वाले थे इस चैप्टर में उसका पूरा सॉल्यूशन कर लिए थे और पीवाईक्यूज लगा लिए थे, कर लिए थे और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पर भी हमने बात कर रखा था। अब, अब क्या करना है सर, अब जो बचा हुआ है आपका इस यूनिट कौन सा है, ये यूनिट 3 का चैप्टर नंबर 16, उसका भाग 2 देखेंगे 4 अंक वाले प्रश्न। फिर क्या करेंगे, इसको आज एनालिसिस कर ही लेंगे और जो ब-, बच गया था इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उस पर आज चर्चा ही कर लेंगे। फिर क्या करेंगे सर, उसके बाद चलेंगे हम जो है चैप्टर नंबर 17 पर, जो कि क्या है यूनिट नंबर 3 पे। फिर इसे क्या समझ में आ गया कि हमारा जो rasaayan शास्त्र पोर्शन था, आपके 10th science में 3 पोर्शन होते हैं, भौतिक शास्त्र, rasaayan शास्त्र और jeev vigyan. rasaayan शास्त्र कंप्लीट होने वाला ही है, अब हम चलेंगे किस ओर मुख करेंगे, अब jeev vigyan की ओर, है ना। जैसा कि हमने शुरू में ही आपसे बात किया था भाई, तो उसी कड़ी की शुरुआत करते हुए हम चलो चालू करते हैं आज का किस पर डिस्कशन करना है। तो आज हमारा डिस्कशन का टॉपिक ये रहेगा कि एथेनॉल के बारे में भी जानना है। एथेनॉल क्या होती है, rasaayan शास्त्र में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है इसका। इसको आप लैब में जाएंगे, लैब में देखेंगे तो सबसे ज्यादा जरूरत अगर पड़ता है तो कुछ कुछ चुनिंदा चीजें जैसे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल और एथेनॉल। एथेनॉल भी हर जगह जरूरत पड़ता है भाई, तो इसके बारे में आज जानेंगे और इसको बनाते कैसे उस पर चलेंगे। और एथेनॉल से एक चीज लोगों को भ्रांतियां आ गई है, मन में आ जाता है कि एथेनॉल जो पीने का जो ड्रिंक समझते लोग, है ना, जनसाधारण बात है जैसा सोचते हैं लोग। और एथिल अल्कोहल ये भी एथेनॉल ही है, है ना, इसका रासायनिक नाम जो है। और मैं क्या बात कर रहा था, जो गांव से लेकर कई ऐसे ऐसे जो फिल्मों में भी दिखाया जाता है, मतलब कहा जाए तो शराब से ताल्लुक किया जाता है। हाँ होता है तरह ये जो है, ये एथेनॉल जो है, एथिल अल्कोहल जो है जरूर शराब में मिला जाता है, लेकिन हम यहाँ जो बात कर रहे हैं ये पूर्ण रूप से शुद्ध एथिल अल्कोहल के बारे में बात कर रहे थे। ये जकड़े हुए लोग जो है अभी, है ना, जो शराब से क्या है लिप्त है, ऐसे वाले शराब या फिर ऐसे वाले अल्कोहल के बारे में बात नहीं कर रहे हैं भाई। आप बिल्कुल मन में ये ला लीजिए कि सर जो है एथिल अल्कोहल मतलब वो शराब के बारे में पढ़ा रहे हैं, भाई ये अलग चीज है, है ना। ये जो है कम, इसमें कम मात्रा होती है एथिल अल्कोहल का, जो कि लोगों को क्या लगता है कि अल्कोहल ले रहे हैं, मतलब ये समझते हैं कि शराब ही, शराब जो है पूर्ण रूप से एथिल अल्कोहल उसमें, जबकि ऐसा नहीं है। हम जो जिस बारे में बात कर रहे थे वो है आपके rasaayan शास्त्र में आने वाली एथिल अल्कोहल के बारे में है और एथेनॉल के बारे में और अल्कोहल के बारे में क्या होती है इस पर चर्चा करने वाले हैं भाई। और ये जैसा कि सब जानते हैं कि ये पीना सही नहीं है, पीना गलत बात है। मैं हमेशा आपको वही बोलते आया हूँ और आज भी बोल रहा हूँ कि ये सब चीज़ से आप दूर रहिए, तब जाके आप क्या होंगे, आने वाले दिन में आपकी उपलब्धियाँ परचम लहराएगी, ठीक है। तो चलो आज का शुरुआत करते हैं। आज का क्या चर्चा करना है, तो हम चर्चा कर रहे हैं भाई क्वेश्चन देखिए, एथेनॉल बनाने की औद्योगिक उत्पादन कैसे किया जाता है, जो कि कक्षा दसवीं के आपके science में भाई 2019 में पूछा गया है। क्या पूछा गया है सर? टेंथ science में अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है। आज नहीं पूछा मतलब ये नहीं कि नहीं पूछा जाएगा भाई, 19 में पूछा गया है मतलब ये चांसेस है 20 में आया होगा, बात की बात है नहीं आया, मतलब ये 21 में भी नहीं आया, 22 में नहीं आया, मतलब ये आने वाला 23 में, ये समझ के चलिए भाई। एथेनॉल के औद्योगिक उत्पादन कैसे किया जाता है, तो इसके बारे में बताना चाहूंगा। इसको आप पढ़ भी लिए होंगे अच्छे से, फिर भी मैं डिस्कस करना चाहूंगा। और एकमात्र है इसका ये है, डायग्राम अच्छे से बनाना है आपको और थ्योरी है वो आपको याद रखना है भाई। अब थ्योरी कैसे याद रखना है मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा, पूरा आपको याद हो जाएगा। मैं एक बार अच्छे से ओरली बता दूंगा, उसके बाद डायग्राम से आपको समझाऊंगा कि क्या प्रोसेस कैसे हो रही है भाई। तो चलो बात करते हैं एथेनॉल का औद्योगिक उत्पादन जो है कैसे होता है भाई। एथेनॉल का औद्योगिक उत्पादन जो है किण्वन विधि से किया जाता है, फर्मेंटेशन विधि से किया जाता है, जीवों के माध्यम से किया जाता है, यीस्ट के माध्यम से किया जाता है। और क्या होता है सर, इस विधि में किण्वन के लिए सीरा का उपयोग किया जाता है। सीरा को 8 से 10% तक तनु कर लेते हैं, फिर इस विलयन में अमोनियम सल्फेट मिलाया जाता है जो कि यीस्ट की वृद्धि में सहायक है। अब अमोनियम सल्फेट, अमोनियम सल्फेट और किसका यूज किया जाता है बोल रहे हैं भाई, देखो इस विधि में किण्वन के लिए सीरा का उपयोग किया जाता है। और ये जो सीरा है, सीरा कहां से प्राप्त होता है लोगों को? सीरा जो मोलेसेस बोलते हैं वो कहां से प्राप्त होता है? जो गन्ने के रस है, वो गन्ने के रस से क्या होता है भाई, गन्ना रहता है, गन्ने के रस को निकाल दिया जाता है, उससे शक्कर निकाल दिया जाता है, फिर जो पीला भाग मिलता है अपन को, है ना, उसको ही सीरा बोला जाता है। उसी सीरा को लेकर 8 से 10% उसको ले, ले लिया जाएगा, उसको तनु कर दिया जाएगा और तनु करने के बाद उसका यूज किया जाएगा और अमोनियम सल्फेट के साथ में उसको मिलाकर क्या कर दिया जाता है भाई, अमोनियम सल्फेट मिलाकर उस प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाता है जो कि यीस्ट की वृद्धि में सहायक होता है। और यहाँ पर मैं ये लिखना भूल गया कि यहाँ पर यीस्ट भी डाला जाता है, ईस्ट डाला जाता है। अब ईस्ट डालने के बाद ये ईस्ट क्या होता है, एक प्रकार का क्या है भाई, ये ये एक प्रकार का कवक है, कवक मतलब फंगस है। इसमें क्या होता है, इस फंगस में क्या होता है सर, फंगस में ये फंगस जो है ये इस जीवाणु में, इसमें क्या होता है, इसमें दो प्रकार के इन्वर्टेज और जाइमेस नाम के क्या होता है, एंजाइम होता है। ये जो है रिएक्शन को कंप्लीट कराता है, फफूंद जो है रिएक्शन को कंप्लीट कराता है, सूक्ष्म रूप से कंप्लीट कराता है और सूक्ष्म रूप से ही प्रोसेस होने जाने वाले जो क्रिया है उसको किण्वन विधि, जैव उत्प्रेरक, इसके बारे में मैं आपको दो नंबर क्वेश्चन में बता ही दिया था। और इसी के मेथड से है ना, ये सब प्रोसेस होने के बाद देखो सबसे पहले क्या लेना है, सीरा लेना है, मोलेसेस लेना है, फिर उसमें क्या करना है आपको यीस्ट मिलाना है और 8 से 10% उसको तनु कर देना है। क्यों? क्योंकि तनु करने पर आपको फिर पता चलता है कि सर 8 से 10% करने के बाद उसमें अमोनियम सल्फेट मिलाने के बाद ये सब प्रोसेस आगे बढ़ता है और उसमें क्या होता है, यीस्ट मिल जाने के कारण उसमें मैं उसको रख दूंगा, एक ऐसे कक्ष में रख दूंगा जहां ऑक्सीजन या फिर जहां वायु का स्रोत ना हो। अब वहां रखने पर मुझे समझ में आता है कि 2 से 3 दिन रख दिया, फिर ये अपना क्रिया चालू कर देता है। कौन? फंगस, कवक, जो जाइमेज रहता है यीस्ट में, जो जाइमेज और इन्वर्टेज रहता है वो चालू कर देता है आपका जो गन्ने से प्राप्त हुआ सीरा, सॉरी सीरा ही है ना, हाँ सीरा जो है मोलेसेस बोलता था मैं, सीरा जो है मोलेसेस जो है उसमें से अब देखो वो आ गया, उस कुछ सोर्स होने के कारण उससे क्या पता चला कि जो फर्मेंटेशन की विधा, विधि होने वाला है, किण्वन की विधि होने वाला है, तो वो जो है क्या करता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बांट देता है। किसको? फ्रक्टोज और किसको बांटता है भाई? देखो मैं अगर आगे बढ़ता हूं और समझ में आएगा, जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बांट देता है। और ये कहा, देखो ये डायग्राम में आओ पहले, ये जल और सीरप, तनु करना मतलब ये समझे क्या, तनु करना मतलब जल डाल देना, जल डालने से क्या होता है, वो तनु हो जाता है, ये तो पता ही होगा। जल सीरा लिया मैं, तनुकरण कक्ष में कर दिया, फिर देखो आगे बढ़ा, यीस्ट डाल दिया और अमोनियम सल्फेट डाल दिया, रिएक्शन आगे बढ़ गया, किण्वन कक्ष है यही। अब यहाँ पर देखो परिशोधक स्तंभ में यहाँ पंप के माध्यम से सब चीज को यहाँ ला के रख दिया हूं मैं। अब यहाँ पर क्या करना है मेरे को, अब दो से तीन दिन तक इसको क्या कर देना है, बंद कर देना, यहाँ से वायु का सोर्स नहीं होना चाहिए। अब ये ऐसा होने पर पता चलता है दो तीन दिन में वो जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े हैं, जो एंजाइम है, वो क्या करना चालू कर दिए, किण्वन की प्रोसेस चालू कर दिया। किण्वन मतलब क्या, उसमें जाकर कवक को, है ना, जवक जो कवक है वो जाकर वहां पर क्या करता है, रिएक्शन चालू कर देता है। और पता चलता है कि जो C twelve H twenty two O eleven है आपका, वो सूत्र दिख रहा है आपका, है ना, जो सक, सक, ये शर्करा लिख देता हूँ, है ना, जो गन्ने के रस से मोलेसेस से प्राप्त हुआ है, उसको इन्वर्टेज जो है जल के साथ मिलके क्या कर देता है, C six H twelve O six glucose C six H twelve O six fructose में डिवाइड कर देता है। और यही ग्लूकोज और फ्रक्टोज जो है जाइमेज नाम के जो एंजाइम है बच्चों, कंफ्यूज नहीं होना है, एंजाइम दो प्रकार के यूज होता है, एक होता है इन्वर्टेज और एक होता है जाइमेज। बात समझ में आई? इन्वर्टेज जाइमेज कंफ्यूज नहीं होना है। ये क्या होता है, यीस्ट में पाया जाता है, ये कवक है, ये फंगस है। बात समझ में आई यहां तक? बी सीरियस भाई, देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार नंबर का आने वाला है, कंफ्यूज नहीं होना है। ये रिएक्शन होने के बाद क्या पता चलता है, ये जाइमेज से, है ना, जो आपका फ्रक्टोज है वो जाइमेज से रिएक्ट करके C two H five O H, जो कि क्या है भाई, एथेनॉल का फार्मूला है, एथिल एल्कोहल का फार्मूला है, ये आपको प्रोडक्ट रूप में एथिल एल्कोहल, एल्कोहल बना के दे देता है। बात समझ में आई, यहां तक समझ में आया कि नहीं भाई? मैं जो आपके लिए चिल्ला चिल्ला के गला फाड़ के जो बता रहा हूं वो आपको समझ में आया कि नहीं? क्योंकि भाई ये इतना क्वेश्चन जो है इतना रिपीट होता है, या फिर ये बोल सकता हूँ इतना इंपॉर्टेंट है, अगर एक बार समझ गए तो आप अच्छे से बता सकते हो इसको। चार नंबर आपके हाथ में है भाई, इसको समझना जरूरी है। और साथ में जो क्या बनता है प्रोडक्ट में, कार्बन डाइऑक्साइड जो कि तेज बुदबुदाहट के साथ निकलने लगता है, उसको भी निकाल दिया जाता है इधर से, कहाँ है, भाप की ओर से उड़कर निकल जाता है। देखो ये पंप की सहायता से ये विश्लेषक में जाओगे और ये संघनित जो है क्या हो जाएगा, नाइन्टी परसेंट आपको अल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। और यहां से जो आपको प्रोडक्ट प्राप्त होता है वो शुद्ध रूप में मिलता है भाई, और शुद्ध रूप में मिलता है उसे क्या बोलते हैं भाई, आप बताइएगा कमेंट में बिल्कुल, है ना। अब देखो रिएक्शन देखो, जल सीरा यहाँ लिया, तनुकरण कक्ष में किया, फिर यीस्ट और, और अमोनियम सल्फेट को यहाँ पर ला दिया, यहाँ यहाँ डाल दिया क्योंकि ये यहाँ पहुंच गया था, किण्वन कक्ष है यहाँ, दो से तीन दिन रख दिया वायु की अनुपस्थिति में, फिर रिएक्शन चालू हुआ सर, फिर ये प्रोसेस जो है परिशोधक जाके ये प्यूरिफाई होकर आपको अंत में विश्लेषक के माध्यम से 90% अल्कोहल के रूप में भाप उड़ जाता है और आपको प्रोडक्ट मिल जाता है। और प्रोडक्ट में क्या मिलता है बच्चों, एथिल एल्कोहल मतलब एथेनॉल। बात समझ में आई? बहुत ही सरल है भाई, बहुत ही सरल है, कंफ्यूज नहीं होना है। एथेनॉल का औद्योगिक उत्पादन कैसे किया जाता है, बहुत ही सरल है। चार में चार नंबर आपको मिल जाएगा जब आप ये सब एक्सप्लेनेशन करोगे। और मैं जैसा लिखा हूँ और जैसा मैं आपको बताया हूँ और जैसा फार्मूला केमिकल रिएक्शन कराया हूँ, अगर आप ऐसा लिखते हैं तो कोई भी आपको चार में चार नंबर देने के लिए नहीं हिचकिचाएगा, आपको पूरा मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया? यहाँ तक समझ में आया? अब हम चलते हैं नेक्स्ट यूज, यूज के बारे में। अब ये इसका यूज क्या है ये भी पूछ सकता है, चार नंबर में पूछ सकता है कि एथिल अल्कोहल या फिर अल्कोहल का क्या क्या यूज है उसको बताइए करके। तो देखते हैं भाई इसका क्या क्या यूज है। तो हमें पता चलता है सर कि इसका यूज जो है, अल्कोहल में कई पदार्थ घुल जाते हैं, इसलिए इसका उपयोग पेंट, वार्निश आदि के विलायक के रूप में किया जाता है। सही बात है। अब पेंट में भी देखना है उसका स्मेल जो है थोड़ा तीक्ष्ण आने लगता है। वो तीक्ष्ण क्यों आने लगता है भाई? अल्कोहल डाला जाता है इस कारण से। मेथेनॉल मेथिल अल्कोहल का क्वथनांक पैंसठ डिग्री सेल्सियस होता है और यह ज्वलनशील भी है, अतः इसका उपयोग पेट्रोल के साथ ईंधन के रूप में भी किया जाता है। अच्छा, मैं संयुक्त रूप से अल्कोहल के जितने यूज है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछता कि एथिल अल्कोहल का यूज बताइए, वो पूछ देता है अल्कोहल का यूज बताइए। तो आपको कोई घबराना नहीं है, आपको सिर्फ अल्कोहल का क्या क्या यूज आपको पता है ये सब लिखना है। ये तो जान ही जाइए कि उसका यूज मैं लैब में करता हूँ। क्या क्यों लैब में करता हूं सर? इसका मात्रा बहुत होता है, ये जो विलायक होता है, बस पहला लाइन। दूसरा मेथिल अल्कोहल जो कि ईंधन के रूप में काम होता है, बात खत्म। अब तीसरा देखता हूं मैं, मुझे पता चलता है तीसरा एथेनॉल मेथेनॉल की तुलना में कम हानिकारक है, इसलिए अधिकतर देशों में पेट्रोल के साथ साथ एथेनॉल मिलाया जाता है। स्पिरिट लैब में भी एथेनॉल का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। बस दैट्स इट. क्यों? क्योंकि एथेनॉल का जो है मेथेनॉल की तुलना में कम हानिकारक होता है, इस कारण से इसका यूज किया जाता है। ठीक है, और देखूं मैं एथिल अल्कोहल का हिमांक तथा गलनांक जो है वन वन फोर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है, इसलिए इसका उपयोग जो है कम ताप वाले थर्मामीटर में किया जाता है। यह आसानी से तथा एक सार रूप में फैलने वाले रंगहीन द्रव है। इसमें लाल रंग का रंजक मिलाया जाता है ताकि तापक्रम के आसानी से पढ़ा जा सके। क्या समझे बच्चों? थर्मामीटर में भी इसका यूज होता है। कम टेम्परेचर देखो हिमांक तथा गलनांक जो है इतना होता है और इसका जो यूज है कहाँ किया जाता है, एक सार रूप में फैलने वाले रंगहीन द्रव है, इस कारण से इसका उपयोग कम ताप वाले थर्मामीटर में किया जाता है। जिसका टेम्परेचर कम रहे ऐसा थर्मामीटर में इसका उपयोग किया जाता है एथेनॉल का। ये नया चीज है भाई, याद रखना, मजेदार। भले आप चार लाइन मत लिखो, ये लिखना एथेनॉल का उपयोग थर्मामीटर में भी किया जाता है क्योंकि इसका हिमांक और गलनांक इतना होता है। बात खत्म।
मिल गया नंबर। ग्लाइकॉल और ग्लिसरॉल में भी एक एक प्रकार के अल्कोहल ही है। ये अल्कोहल साबुन, दवाई और कार के रूप में भी प्रसिद्ध प्रशीतलक के रूप में भी उपयोग किया जाता है। That's it, easy है बच्चों, कुछ ज्यादा समझने समझाने वाली बात नहीं है। ये अल्कोहल का यूज ग्लिसरॉल में भी किया, ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल मतलब ऑल आ रहा है, अल्कोहल ही है, ये सब इसका यूज है बच्चों। ठीक, समझ में आया? तो इस प्रकार हम क्या देख लिए, एथेनॉल के औद्योगिक उत्पादन भी देख लिया और साथ ही साथ उसके क्या क्या यूज है उसको भी हम देख लिए बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं, हम, हम चर्चा करते हैं क्या, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं भाई। क्या सिरका किसे कहते हैं, इसका उत्पादन कैसे किया जाता है, उत्तर जो है <laughs> मैं बताने वाला हूं। चलो देखते हैं भाई, चर्चा करते हैं सिरका क्या है। सिरका, शीघ्र सिरका विधि अभी आने वाला है, जो कि कौन सा कक्षा, देखो ये पूछा गया था आपका, ये जो है छत्तीसगढ़ 2019 और छत्तीसगढ़ 2017 में तीनों सेट में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था, इस पर भी चर्चा करने वाले हैं भाई। तो सिरका किसे बोलते हैं सर? एसिटिक अम्ल, एथेनॉइक अम्ल को ही, कि जो तनु विलयन है उसको ही सिरका कहते हैं। ठीक है, अब इसको बनाया कैसे जाता है इस पर चर्चा करते हैं। एथेनॉइक अम्ल, सिरका या एसिटिक अम्ल का औद्योगिक उत्पादन किया जाता है। अब ये औद्योगिक उत्पादन कैसे होता है इस पर चर्चा करते हैं भाई। ये कैसे होता होगा सर? ये भी एथेनॉल की भांति होता है क्या? होता ही होगा। क्यों? क्योंकि इसका भी औद्योगिक उत्पादन है, बस इसका प्रोसेस जो है किसी अलग से बाल्टी नुमा है, क्या रहता है, बाल्टी नुमा एक पदार्थ वो रहता है, आ, क्या कह सकते हैं, एक पात्र रहता है, इसमें क्या आता है, उसमें क्या था, वो एक एकदम यंत्र टाइप दिख रहा था, ये जो है बाल्टी टाइप दिखता है। बाल्टी के जानते हो, बकेट, बकेट, बकेट के रूप में ही इसका यूज किया जाता है। मैं भी बताने वाला हूँ थोड़ी देर में। एथेनॉइक अम्ल का औद्योगिक उत्पादन एल्कोहल से किण्वन द्वारा किया जाता है। फिर से किण्वन विधि, किण्वन विधि बोल दिया मतलब जीव जंतु, जीव जंतु मतलब क्या, एंजाइम। ठीक, समझ आया यहां तक? सरल है भाई, ज्यादा स्पीड हो रहा है क्या? चलो स्लो बताते हैं। इसके लिए एक ऐसे बर्तन का उपयोग किया जाता है जिसमें नीचे से वायु प्रवाह के लिए छिद्र बने रहते हैं। और उस बर्तन के बारे में बात करना चाहूं तो ये है हमारा बाल्टीनुमा बर्तन, जिसमें चार छिद्र लगे होते हैं। देखो चार छिद्र दिखाई दे रहा है। तनु अल्कोहल को 100% डाला जाता है विलयन को, है ना, C two H five O H को। अब देखो जो एथेनॉल बनाया उसी का यूज करके हम क्या बनाएंगे, सिरका बनाएंगे। सिरका मतलब क्या, एसिटिक एसिड, ठीक है। और लकड़ी का इसमें क्या होता है, पुराने सिरके से भीगे हुए लकड़ी के क्या रहता है, छिलन रहता है, छिलन, है ना। वायु प्रवेश के लिए एक छिद्र नीचे से भी रहता है और तख्ता रहता है और नीचे में हमें सिरका प्राप्त होता है। चलो प्रोसेस के बारे में बात करूं, इसमें भी देखो बैक्टीरिया के रूप, भोजन के रूप में भी डाला जाता है अमोनियम सल्फेट को भी। चलो अब इसको प्रोसेस के बारे में बात करता हूं। बर्तन में लकड़ी के छिलन भरकर अमोनियम सल्फेट मिलाया जाता है। अमोनियम सल्फेट जो है जीवाणु की वृद्धि में सहायक होता है, जैसा कि एथेनॉल में भी हमने डिस्कस किया था। फिर इसमें 10% एथेनॉल ऊपर से धीरे धीरे डाला जाता है। कहां से भाई, यहां से 10% एथेनॉल डाला जाता है धीरे धीरे ऊपर से। फिर किण्वन प्रक्रिया के फलस्वरूप पात्र के सबसे निचले हिस्से में एथेनॉइक अम्ल प्राप्त होता है। इस विधि द्वारा प्राप्त एथेनॉइक अम्ल सिरका कहलाता है। इसमें एथेनॉइक अम्ल की सांद्रता 3 से 4% होती है। शुद्ध एथेनॉइक अम्ल जिसमें जल ना हो ग्लेशियल एसिटिक अम्ल कहलाता है, जो कि इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू में भाई। बात समझ में आई क्या बच्चों? इसका क्वथनांक वन हंड्रेड।
एट्टीन होता है, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, टेन परसेंट आपको एल्कोहल लेना है जो कि ऊपर से डालोगे बाल्टी में पात्र के। लकड़ी के छिलन जो है यहाँ पे डाल दिया जाता है और इसको भिगा के रखा जाता है। किससे भाई, किससे भिगा कर रखा जाता है, देख लो क्या बोला है, धीरे धीरे डाला जाता है और फलस्वरूप इसको लकड़ी के छिलन भरकर अमोनियम सल्फेट मिलाया जाता है। अमोनियम सल्फेट जो की वृद्धि में सहायक, ये तो बता ही दिया था। और इसमें इथेनॉइक अम्ल प्राप्त होता है। और अच्छा ये इसको जी वायु प्रवेश के लिए छिद्र है लकड़ी का जो पुराने सिरके से, देखो पुराने सिरके से भीगा होता है, जो सिरका रहता है वो कहीं से और पहले से आपको सिरका हल्का से यूज करना है ताकि ये जो है उसका पूरा जो प्रोसेस है वैसा नया सिरका प्राप्त हो जाए। और लकड़ी का जो देंग है, मतलब लकड़ी का जो छिलका है उसको अंदर में भरा जाता है और ये सीक्वेंस जो है पूरा बारी बारी से ऊपर से नीचे की ओर गिरते जाता है और अंत में आपको बैक्टीरिया के भोजन के रूप में जो अमोनियम सल्फेट है यहाँ पर डाला जाता है, जैसे कि उसमें भी किए थे एथेनॉल बनाने में, वो सब प्रोसेस सब सेम है, बस आपको इसका क्या है, इसके प्रोडक्ट देखो कैसे होता है। ये जो ten percent C two H five O H है जो एल्कोहल है ऊपर से डाला जाता है और जो आपका सछिद्र जो आपको तख्ता है उसके माध्यम से नीचे जाया जाता है, नीचे जैसे जाता है ये, फिर ये लकड़ी का आपको क्या मिला, छिलन मिला, फिर आपको पता चलता है कि वायु प्रवेश के लिए एक छिद्र भी रहता है, इसमें नीचे नीचे जाने पर आपको मिलता है क्या, आपके जो सिरका है वो नीचे तैयार हो जाता है जो कि नीचे से निकाल लिया जाता है। बस इतना ही प्रोसेस है। ये डायग्राम बना देना, आपको मिल जाएगा कितना नंबर भाई, आपको मिल जाएगा इसमें आपको चार में चार नंबर, जब थ्योरी अच्छे से लिख दिए तो। ठीक, समझ में आया? ज्यादा कुछ समझने समझाने वाली बात नहीं, वही प्रोसेस है जैसा उसमें भी किए थे, बस इसका डायग्राम अलग हो जाएगा। डायग्राम अलग होता है सर तो आपको क्या करना है, दोनों डायग्राम में मेहनत करना है, फिर जाके आपको मिलेगा क्या, चार से चार नंबर मिल जाएगा इस चैप्टर से। ठीक, समझ में आया बच्चों? अब चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो ये क्या बोल रहा है, ये क्या बोल रहा है, अब इस पर चर्चा करते हैं। ये बोलता है क्या कि ये किसका एग्जाम्पल है, टेफ्लॉन का। किसका, टेफ्लॉन। अब ये टेफ्लॉन क्या होता है, चलते हैं भाई इस पर, इस पर डिस्कशन करना चालू करते हैं भाई। तो ये टेफ्लॉन क्या होता होगा, टेफ्लॉन जो है इसमें देख कर पता चल रहा है सर ये क्या दिख रहा है, ये आपको जो रोल दिख रहा है, समझ में आ रहा है कुछ बच्चों? ये जो रोल दिख रहा है वो है टेप। अब बोलो ये सर ये टेप क्या है, मैं थोड़ी देर बाद बताने वाला हूं। और ये जो आपको दिख रहा है तवा, तवा तो जानते ही है भाई, घर में मम्मी यूज करती है तवा, घर में मम्मी इसी से रोटी बनाती है आपके लिए, और आप लंच भी लेके जाते हो, टिफिन भी लेके जाते हो, तवा से बने हुए रोटी लेके जाते हो, है ना। जरा कम घर में यूज होता है इसका, थोड़ा हाई प्रोफाइल लोग ज्यादा यूज करते हैं। मैं बात करता ये जो है वीआईपी तवा बोल सकता हूं मैं, क्या बोल सकता हूं भाई, वीआईपी तवा। ये कॉमन हो गया बोल सकता हूं मैं। पहले कुछ ज्यादा ही ये क्या था, थोड़ा हाई प्रोफाइल लोग यूज करते थे। इसमें क्या होता है, ये नॉर्मल तवा नहीं है भाई, इस तवा में एक लेयर लगा होता है और वो लेयर लगा रहता है, इस कारण से कुछ चीजें चटकती नहीं इसमें। मतलब क्या, मम्मियों को पूछना है कि जब वो रोटी बनाती है नॉर्मल तवा में तो क्या होता है, कभी-कभी रोटी जलने लग जाता है या फिर चटकने लग जाती है। उस चटकने को दूर करने के लिए या फिर तवा को खराब ना होने के बचाने के लिए कुछ लेयर का यूज किया जाता है। वो लेयर होता है भाई टेफ्लॉन नाम की बहुलक। अब ये टेफ्लॉन नाम की बहुलक क्या है सर, उसका यूज मैं तवा में करता हूँ, ठीक है सर, टेप में भी करता हूँ, नल वल के लिए जो क्या करता है, जो टेप लगता है वो बहुलक से बना होता है टेफ्लॉन, जो कि क्या होता है, बहुत फ्लेक्सिबल होता है भाई, उसका यूज किया जाता है। अब ये टेफ्लॉन क्या होता है सर, इसका यूज और जो है मैं बता दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि नल से लेकर वो ऐसे ऐसे पाइपलाइन में भी इसका यूज किया जाता है, जो कि क्या होता है भाई, खराब ना होता है, जो संक्षारक के रूप में यूज किया जाता है टेफ्लॉन का। तो ये टेफ्लॉन तो हो गया सर, समझ में आ गया। ये बनता कैसे होगा इस पर चर्चा करते हैं। ये भी बहुलक है, जान ही गए। अब ये बहुलक है तो इसका एकलक क्या होता होगा भाई, मन में प्रश्न आएगा, है ना? आया नहीं भी आया तो मैं बता दूं कि ये जो है टेट्राफ्लोरो जो है, टेट्राफ्लोरो एथिलीन का इसका यूज किया जाता है भाई। क्या? टेट्राफ्लोरो एथिलीन का इसका यूज करके, कहा गया, खाली पेज, खाली पेज, हाँ, टेट्राफ्लोरोएथिलीन का इसका यूज करके क्या भाई, टेट्राफ्लोरोएथिलीन का यूज करके क्या किया जाता है भाई, इसको उच्च दाब में, हाई प्रेशर में, उच्च दाब में और उत्प्रेरक की उपस्थिति में, उत्प्रेरक की उपस्थिति में इसको रिएक्शन करा के इसको क्या बनाया जाता है भाई, पॉलीमर बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बच्चों, पॉलीमर। अरे कहाँ गया, देखो बार बार ये टाइप होने के बाद ना, हाँ कैसे होता होगा, tetrafluoroethylene, carbon double bond carbon हो गया, एफ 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 और ये एफ, चार कार्बन इस कारण से बोल दिया मैं टेट्रा। बात समझ में आई, टेट्रा क्यों बोला, चार का कार्बन नहीं, कार्बन नहीं फ्लोरीन है ना, कार्बन नहीं है भाई, फ्लोरीन है, चार फ्लोरीन इसका से टेट्रा फ्लोरो, फ्लोरो क्या है भाई, एथिलीन है, एथिलीन। बात समझ में आई। अब इस एथिलीन, टेट्राफ्लोरोएथिलीन को उच्च दाब, ठीक है सर, उच्च दाब और उत्प्रेरक की उपस्थिति में रिएक्शन कराऊंगा। अब मैं एक चीज मिसिंग है, हमेशा मैं बता दूं जब भी एकलक का यूज होता है, है ना, अगर ब्रैकेट नहीं डालो तो, तो भी चल जाएगा, ठीक है चलो यहाँ, यहाँ पर ब्रैकेट नहीं डालो चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर सामने में एक चीज भूल रहे हैं बच्चों, क्या, एन नंबर ऑफ टेट्राफ्लोरोएथिलीन जुड़कर मिलकर एक लाख से मिलकर क्या बनाता है सर, वो बनाता है क्या, carbon fluorine fluorine carbon carbon fluorine fluorine, और ये सीक्वेंस चलता रहेगा, ये चैन बना देगा सर, और बना देगा क्या, N number of, N number of क्या भाई आपका टेट्राफ्लोरोएथिलीन के बहुत सारा मोनोमर्स के लेके मिलके क्या बना देगा, बहुलक बना देगा, जो कि सीक्वेंस वाइज चेन वाइज चलता रहेगा। बात समझ में आई, ये समझ में आया बच्चों, उच्च दाब उत्प्रेरक की उपस्थिति में रिएक्शन समझ में आया। तो इस प्रकार हम टेफ्लॉन को भी समझ गए, टेफ्लॉन क्या होती है, कैसे होती है, उसका यूज भी देख लिए भाई, तवा से लेकर आपके घर में जो यूज होने वाली पाइप लाइन है उसमें भी इसका यूज किया जाता है। और एक मजेदार बात बता दूं कि ये जो है टेफ्लॉन जो है, जहां टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे तो लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास डिग्री सेल्सियस तक ना इसमें इससे कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता आग।
लेकिन उसके बाद जब चालू करोगे ना, है ना, उस तवा में ज़्यादा फ्लेम दे दिए, बहुत ज़्यादा टाइम तक रख दिए, दस मिनट तक रख दिए, व्हाट्सअप चला देते हैं बच्चे लोग, मतलब बच्चे लोग मतलब जनरली हम स्टूडेंट ही कभी चाय बनाने बोल दिया मम्मी, हम क्या करते हैं मोबाइल चलाना चालू कर देते हैं, चाय जो है खोलते गए खोलते गए। अब रोटी बनाने की बात आई, रोटी के लिए चले गए, अब पंद्रह मिनट हो गया, तवा तवा का तो वाट लग जाएगा भाई, तवा यूज करोगे तो, समझ रहे हो ना। <laughs> मैं वही मजाक कर रहा था, ये नॉर्मल चीज है। हाँ, तो ये बोल रहा था कि लगभग साढ़े तीन सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास तक वो जो है टेफ्लॉन जो है पिघलता नहीं है, उसके बाद पिघलना चालू होता है। इससे ये समझा कि सर साढ़े तीन सौ डिग्री सेल्सियस तक जाने की मुझे आवश्यकता नहीं, मुझे कम टेम्परेचर में ही मुझे खाना बनाना है, रोटी बनाना है, जो भी बनाना है, तवा का यूज़ करना है, तो कम टेम्परेचर तक ही मुझे इसका यूज़ करना है। बात समझ में आई बच्चों? तो टेफ्लॉन का यूज़ भी समझ गए, टेफ्लॉन का क्या है, कमी भी है, ये भी समझ गए, रिएक्शन भी समझ गए। अब आगे बढ़े, अब आगे क्या बढ़ेंगे सर, हम तो चैप्टर कंप्लीट ही कर दिए। तो देखो एक नंबर क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन और चार नंबर के जितने भी क्वेश्चन थे जो इस चैप्टर में आने वाले थे उसका पूरा डिस्कशन कर रखे हैं भाई, पूरा समझ में आ गया। और कहां कहां से क्वेश्चन आया वो भी आपको समझ में आ गया, इंपॉर्टेंट क्या क्या क्वेश्चन था वो भी समझ में आ गया, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था भाई इस चैप्टर का, हम कर लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, जो कि हमारे मिशन एग्जाम जो चल रहा है उसके अंतर्गत हम जो है करने वाले हैं भाई। एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में चल रहा है, उसके अंतर्गत हम ये नेक्स्ट चैप्टर को चलने वाले हैं। और अपना पढ़ाई आप बहुत अच्छे से कर रहे होंगे ये मैं मान के चल रहा हूँ। अगर नहीं भी कर रहे हैं तो लेट हो रहा है बच्चों, लेट नहीं करना है, आपको अच्छे से तैयारी करना है और मस्त होकर पढ़ना है भाई। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, हम मिलते हैं नया चैप्टर के। धन्यवाद।